अस्सलाम अलेकुम दोस्तों वेलकम टू अन्यू वीडियो हम लोग सबसे पुराने ब्रीडिंग सेट अप पे हैं हैदराबाद के जो काफी ओल ब्लेड लाइन में काम करते हैं हमारे जावेद भाई यह ब्रीडिंग सेट अप है जहां पर आपको नसले देखने मिलते हैं जो जावेद असलाम अलेकुम वालेकुम असलाम कैसे आप हमेशा की तरह आप से मिलके बहुत खुशी होती है आप कितने सालों से काम कर रहें ब्रीडिंग लाइन में चालिस साल से शॉप में हूँ माशालिया और सो घर की ब्रीड है बाहर के कुछ नहीं यह कौन सी लाइन की बीड़े बता पाएंगे आप लाइन नसल एक होती है अपने अपने नामा रख लेने से नहीं होता अच्छा यह जो है एक ही लेनर की एक ही नसल होती है अब उसको बनाते चार अच्छे चार बुरे सुब बनते अब हर अदमी पाल लिया भकरा उन्हें हर अपना नाम रख अपने हिंदुस्तान की नसलों के बारे में क्या कहना चाहेंगे अपने हिंदुस्तान की नसलों के बारे में क्या कहना चाहेंगे अपने हिंदुस्तान की नसलों के बारे में क्या कहना चाहेंगे अपने हिंदुस्तान की नसलों के बारे में क्या कहना चाहेंगे अपने हिं कशी नस्ड़ों में से न हाँ अच्छे नछों में से हैं अब WR 다 में बिरिट का नाम तो ने देता ओ वह बिरिट ये विरिट वो नंओ अच्छी नस्लों में से भस यह सारे नसी में उया पूरे नसी में मानिनихान पूरे पूरे बच्चों को मैं हाथ पिलाता हूं कोई रीजन है क्यों है हाथ पिलाते हैं मां का दूद मैं नहीं पिलाता हूं सबको अलग रखता हूं इसलिए करता कि मा के पास से हड़ गया तो बगरी एक महने में भरे जाती अच्छा मा के पास में बच्चों को छोड़े तो तीन स्टाइब यह उस्ताद की बाते हैं जो बता रहे अब मेरे पास में क्या है एक महने में बगरी भरे जाना अब पिछले टैम जब आये थे बच्चे पढ़े थे मेरे पास फिर यह डेट देख लो उसकी वच्चों की यह डेट देख लो जे पूरे बच्च्छा पे फालता हू सारे हैं धन फिटें पालता हो बच्छों के बच्चे बेजते किती उमर में हुआ है अच्छा पर चीजे देखनी पड़े इसमें इसका चेहरा देखते हैं पंच फेस में अ हाँ पंच फेस है ना लंबे कान पंच इस चार दिन के बच्चे यह और एक-दो बच्चे बताए ना यह आला बच्चे तो अंदर हो दे लिए जी यह बड़े बच्चे हैं यह पाटा हैं पाटा है सब यह पाँच पाँच माने के पाँआई है ओ माशाला से कान अलहम्दोलिल्ला दोस्तों यह कॉलिटी होती है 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 अधराबादी के आखे सफेद लंबे कान यह जो नसल किते सालों से है आपको कुछ अंदाजा इसका बर्सों से है यह लेकिन मैं तो चानिस सां से देख रहा हूं नसल यह और दिमांड में काफी है ना है फिल्लोक अधराबाद में नासी का डिमांड है हाँ यहां से हट्किया अधिकर आइमादाबाद गुज्राद ब पेस्तेरे सोंगे कॉलेटी भाई जान है कि अधिकर पूरा दारोमदार कान और आखों का होता है इनका है अधराबादी नसल में अगर मैं पूछू आपको दूद वगेरा कैसा होता है दूद अच्छा होता वहाँ मेरे पास के बग्रियों को कम से कम दो धाई डरी लेटर जिवे देखा दो से धाई लीटर दूद देखेंगा अधर कसे उठे देख ले सकते आप है फुल दूद है इसमें हां यह देखो यह देखो यह पहले पार्ट है यह पहलन पार्ट है यह यह भी पहलन पार्ट है कुछ एक्स्ट्रा खाना देना पड़ता है क्या भाई नए ने ने ऐसा कुछ भी दूद आटमेटिक अल्ला की मर्दी दूद की नसल होना पड़ता यह भी एक दूद की खरीब दोड़ है निकाल चुके आप दूद निकाला एक लेटर दूद निकाला भी तो तकासों का यालम है दोस्तों जावेद भाई बक्रों के अलावा मुर्गे कवग आज दो जूदक की विपोड़ते हैं फिम्हहें के पास में एक से इक असील मुर्गे कब खभू पर भी बहुत अच्छी नसलों में उनके मुर्गे तयार करते हैं बेशते नहीं है जाए मुर्गे बेशते हो क्या बेशते हो मुर्गे रवाते हम शौक के वास्ते अब यह बबरे चूटिया लोंगा सटप कर रहा हूं जड़ा बंदरा के दिए बबरे बबरे चूटिया क्या मुर्गे की नसले क्या है ने कभूतर की इंद और अग्या कि यह हाई फ्लाइंग होते हैं कि सिफ शोपीज यह शोपीज है क्या रेट में बिग जाते हैं यह पैर यह वीस हजार जोड़ा पच्छी सज़ा जोड़ा पराज़ा जोड़ा बैस्ते ना परे है आप देखें आपको फूरा सेट उनका पूरा बनाया हो यह आप इंडिया में कहीं भी ट्रांसपोर्ट भी कर देते हैं आप इसी सफेद होते हैं और ग्रे कलर के इनके सेट अप होता है ना इनके बच्चे हैं पूरे बच्चे भी आप पूरे हाथ प आपके बच्पन से ही के थोड़ी देन जरुफ थोड़े होके हाथ इस रसपा के बच्चे गाले ताकि वंठ जरुबिस अपिस अंडे आज आजा है आपका टेकनिक सही बिजनिस भी अगर देखोगे तो फिर ज्या पूरा जोड़ोंगे ने अंडे मिलेंगे देखे भाई भाई देखे इसका ने भी बच्चे निकले वे हैशा है नहीं नहीं अंडे पे यहां हाँ पूरा नो आपका बहुत बहुत शुक्री आपने टाइम दिया हमको और अपने जानवर दिखाए इंशाला हम लोग बहुत ही जल आपकी बड़ी वक्रिया और जो ब्रीडर है वो भी लोगों तक दिखाएंगे इंशाला में जाविब भाई की बारे में बता दू कि यह बहुत ही लंबे समय से ब्रीडिंग सेटप पर काम करते हैं काफी नॉलेज है भाई को आप अगर हैं तो इनसे जरूर मुलाकात करें या अगर आप जानवर भी ले रहे हैं तो यह काफी ओनेस बंद हैं आपको इसली इनके पास जानवर मिल जाएंगे आपका नंबर बताएंगे एक बार 9700 327521 ठीक है तो किसी को अगर लो बजट के बखरे चे तो भी आपसे कॉंटक कर सकता है लो बजट के बले तो भाई अब 30-40 से कम के तो लो बजट नहीं होता उससे कम में नहीं मिल सकते बखरें बखरिया कुछ भी क्यूंकि मेरे पास quality है अब ऐसा आपको मिल जा सकते मेरे प 30-25 थीजार पर मिलते लें कोई काम की बात नहीं हो उनकी ब्रीडिंग सक्षिस नहीं जादा है में जादा है अब उसके हिसाब से जब तीज चालीजार पर बेच के कोई मतलब नहीं आ रहा है मेहनत तो दिख रही है आपके है ना बहुत जादा मेहनत है इसके अन्ड़ बह